पाकिस्तानियों की हुई जमकर धुनाई, भारत ने Points Table में हाहाकार मचाई। जी हां, भारत वर्सेस पाकिस्तान, जिस महामुकाबले की आप सभी cricket प्रशंसक काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, वो मुकाबला बिल्कुल एक तरफा हो गया है और भारतीय टीम ने हर एक डिपार्टमेंट में पाकिस्तानियों की धुनाई कर दी है। पहले अगर हम गेंदबाजी की बात करें तो वहां पे भारतीय गेंदबाजों का जादू सर चढ़कर बोला और पूरी की पूरी पाकिस्तान टीम को मात्र एक सौ इक्यानवे रनों पर ऑल आउट कर दिया। फिर भारतीय कप्तान का तूफानी पारी आया, जिस कारण 30 ओवरों में 31 ओवरों में इस चेज को वो चेज डाउन कर गए और इस बड़े अंतर के जीत के साथ भारतीय टीम ने Points Table में भी हाहाकार मचा दिया है और Points Table में टॉप पर भारतीय टीम आ चुकी है। अगर हम Points Table पर एक नजर उठाकर डालें तो वो आपके स्क्रीन पर आ गया होगा और एट द टॉप आपको आईएनडी दिख गया होगा। इंडिया Points Table में टॉप पर आ गई है। तीन मुकाबले खेले हैं, तीनों में जीत प्राप्त हुई है और नेट रन रेट के आधार पर इन्होंने न्यूजीलैंड को पीछे कर दिया है। कीवी टीम ने भी इस World Cup में तीन मुकाबले खेले हैं, तीन में जीत प्राप्त हुई है, छह पॉइंट इनके हैं, छह पॉइंट भारत के हैं। लेकिन नेट रन रेट पे गौर करिएगा, क्योंकि भारतीय टीम ने इस मुकाबले को तीस दशमलव दो ओवरों में अपने नाम किया है, जिस कारण इनका नेट रन रेट हो गया one point eight two one, New Zealand का वन पॉइंट सिक्स जीरो फोर ही है। वहीं अगर हम बात करें तीसरे नंबर की टीम की तो साउथ अफ्रीका, उसके चार पॉइंट है, उनका नेट रन रेट 2.360 का है। पाकिस्तान तीन मुकाबलों में सिर्फ और सिर्फ चार पॉइंट हैं इनके। एक मुकाबला हारते हारते ये जीत गए, अदरवाइज और भी बुरा कंडीशन होता। तो पाकिस्तान टीम का इस World Cup में अभी आप देखेंगे कि रैंकिंग गिरता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इतने बुरे तरीके से अगर आप हार जाते हैं तो आपके प्लेयरों का मोराल डाउन हो जाता है। एकाएक इतनी सारी कमियां उभर कर सामने आ जाती हैं इतने बड़े World Cup के स्टेज पर, तो इन कमियों को इतना जल्दी सुधार करना बहुत ही कठिन टास्क होता है जब हर एक मुकाबला प्रेशर मुकाबला बन जाता है। तो पाकिस्तान टीम के तीन मुकाबलों में चार पॉइंट हैं, माइनस में इनका नेट रन रेट आ गया है माइनस पॉइंट वन थ्री सेवन, और ये नेट रन रेट ना इनको बहुत ही धक्का पहुंचाने वाला है। और अगर ये चौथे और पांचवें स्थान पर रहे तो फिर ये डिस्क्वालीफाई भी हो जाएंगे, क्योंकि इनका नेट रन रेट अब इंग्लैंड के नीचे चला गया है। इंग्लैंड की बात करें, दो मुकाबलों में दो पॉइंट है इनके, एक में हार एक में जीत, पॉइंट फाइव फाइव थ्री उनका नेट रन रेट है। तो पाकिस्तान की हार इंग्लैंड टीम के लिए सौगात लाई है, खुशखबरी लाई है, और इतनी बुरी हार तो और भी इंग्लैंड टीम के लिए अच्छी खबर बन गया है। वहीं बांग्लादेश की बात करें, इनके भी दो पॉइंट हैं, तीन मुकाबले में एकमात्र जीत प्राप्त हुई है, दो हार हुई है, माइनस पॉइंट सिक्स नाइन नाइन का है। वहीं श्रीलंका, नीदरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान, इन टीमों को अभी World Cup में खाता खोलना बाकी है। सभी के run rate, net run rate negative में है, minus one point one six one, minus one point eight zero zero, minus one point eight four six और माइनस वन नाइन जीरो सेवन। ये क्रमशः श्रीलंका, नीदरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान का नेट रन रेट बरकरार है। तो अब ऑस्ट्रेलियन टीम के लिए भी आप कह सकते हैं कि एक अच्छी खबर आई है कि पाकिस्तान टीम को बहुत बड़े अंतर से भारतीय टीम ने मात दे दिया है। वहीं भारत की बात करें तो ये जो पहला हर्डल है उन्होंने क्रॉस कर लिया है, पहली बड़ी टीम को हरा दिया है। पाकिस्तान का जो हर्डल था, एशिया की टीम थी, स्पिन को अच्छा खेलती थी, ये जो बातें थी, हाइप था और शाहीन शाह अफरीदी का जो डर बनाया जा रहा था, जो खौफ बनाया जा रहा था, उन सभी चीजों को, उन सभी बातों पर विराम लगा दिया और दिखाया है कि भारतीय टीम इस World Cup के लिए वेल प्रिपेयर्ड है और वो किसी भी हर्डल को क्रॉस करने के लिए तैयार है। तो ऑस्ट्रेलिया टीम का फतह किया पहले, फिर पाकिस्तान टीम का फतह कर लिया है। तो अब बचे हैं कौन-कौन सी team, New Zealand, South Africa, England. अगर इन तीनों का भी भारतीय टीम फतह कर लेती है फिर सेमीफाइनल में, सेमीफाइनल के लिए उनका द्वार खुल जाएगा। और हम लोग यही प्रार्थना करते हैं कि टॉप पर रहकर भारतीय टीम सेमीफाइनल में एंट्री ले। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।